यत्पाद पंकज रज परिमार्जितेषु चेतस्सु दर्पणतलामलतांगतेषु शब्दार्थ संपद उदारतरा स्फुरन्ते विघ्नच्छिदेस्तु भगवान सगणाधिनाथः। मित्रों, हम लोग विचार कर रहे थे प्रतिमान अर्थ का, और प्रतिमान अर्थ के जो अनेक भेद हैं, उन भेदों को जिनको कि आचार्य अभिनव गुप्त ने प्रतीयमानम पुनरन्य देव वस्तुस्ति वाणेशु महाकवि नाम इस कारिका के प्रसंग में अपने लोचन में प्रस्तुत किया है, उन अनेक भेदों में जो पूर्व पक्ष का शास्त्रार्थ है, वो बड़ा लंबा शास्त्रार्थ है, वो चल रहा था। तो हमने अब तक जो विचार किया, उसमें ये देखा कि लक्षणा में ध्वनि का अंतर्भाव नहीं किया जा सकता, या लक्षणा से ध्वनि गतार्थ नहीं हो सकती। देखिए, तीन चार बातें इससे बड़ी महत्वपूर्ण हैं कि शब्द शक्ति की चार कक्षाएँ हैं। प्रथम कक्षा है अभिधा, द्वितीय है लक्षणा, द्वितीय है तात्पर्य वृत्ति, तृतीय है लक्षणा और चतुर्थ है आपकी व्यंजना या ध्वनि। तो ये चार कक्षाएँ हैं और विचार की दो धाराएँ हैं। एक तो आपका है एक शक्तिवाद, अर्थात स्वयं ईश्वरी दीर्घ दीर्घतर अभिधा व्यापार है। और दूसरा जो आपका पक्ष है वो है शब्द बुद्धि कर्मणाम विरम व्यापारा भाव। ये मीमांसकों का पक्ष है। तो इनका मानना है मीमांसकों का कि एक ही व्यापार सभी अर्थों का ज्ञान नहीं करा सकता। उसके लिए आपको अनेक व्यापार बनाने पड़ेंगे। पहले अभिधा से संकेतितार्थ आएगा, फिर तात्पर्य वृत्ति से अन्वय होगा उन संकेतितार्थों में। उसमें भी दो धाराएँ हैं, एक है अन्विता विधानवाद की धारा, दूसरी है अभिहितान्वयवाद की धारा। तो अन्विता विधानवाद की धारा में तात्पर्य वृत्ति नहीं मानी जाती, लेकिन अभिहितान्वयवाद की धारा में जो प्रभाकर मिश्र इत्यादि की है, उसमें तात्पर्य वृत्ति माननी पड़ती है, क्योंकि वहाँ पर यह स्वीकार किया जाता है कि अभिधा केवल वाच्यार्थ को उपस्थित करके विरत हो जाती है और उन उपस्थित हुए अनन्वित वाच्यार्थों में अन्वय के लिए आपको तात्पर्य वृत्ति माननी पड़ेगी। और जब तात्पर्य वृत्ति के माध्यम से अन्वय असिद्ध होता है तो हम लक्षणा मानते हैं।
और लक्षणा में जो छिपा हुआ प्रयोजन है, उस प्रयोजन की सिद्धि के लिए हमको व्यंजना व्यापार मानना पड़ता है। तो ये विरम्य व्यापार वाली यह मीमांसकों की प्रक्रिया है। लेकिन कुछ आचार्य ऐसे हैं जिन्होंने आपको ये माना कि नहीं, एक ही शब्द वृत्ति अविधावृत्त मातृका जैसे मुकुल भट्ट इत्यादि की एक ही शब्द वृत्ति अंत तक कार्य क्रियाशील रहती है और जो अंतिम प्रयोजन है वहाँ तक उसका ज्ञान कराकर ही वो विरत होती है। तो यदि एक शब्द, एक शक्तिवाद मानते हैं तो फिर व्यंजना की आवश्यकता नहीं। तो उसका खंडन करते हैं आचार्य कि हमें क्रम से इन चार शक्तियों को मानना पड़ेगा और इन पूर्ववर्ती तीन शक्तियों में अभिधा, तात्पर्य और लक्षणा तीनों में ध्वनि का अंतर्भाव नहीं किया जा सकता या तीनों से हम उस अर्थ को नहीं जान सकते जिस अर्थ को जानने के लिए हमने व्यंजना को अपनाया। तो यहाँ तक हम लोगों ने विचार किया था। तो पंक्ति आपने देखी होगी कि ब्रह्म धार्मिक विश्रब्ध के बाद हम चल रहे थे और कहा कि नैतत्रयो ही यत्र व्यापारा संवद्यन्ते, संवेद्यन्ते, पदार्थेषु सामान्यात्म आत्मसु अभिधा व्यापार समयापेक्षया अर्थागमन शक्तिर अभिधा समयश्च तावत्येव न विशेषांशे अनंत्याद व्यविचाराच्चैकस्य, ये सब अर्थ हम आपको बता चुके थे। तो तो विशेष रूपे वाक्यार्थे तात्पर्य शक्ति परस्परान्विते सामान्यान्यथा सिद्धेर विशेषम गमयन्ती ही न्यायात। तत्र च द्वितीय कक्षायां भ्रमेति विद्यतिरिक्तं न किंचित प्रतीयते अन्वय मात्रस्यैव प्रतिपन्नत्वात्। द्वितीय कक्षा पर्यंत विध्यतिरिक्त, द्वितीय कक्षा का अर्थ है अन्वय पर्यंत, विध्यतिरिक्त कुछ भी प्रतीत नहीं होता। फिर प्रश्न खड़ा किया कि नहीं नहीं गंगायाम घोष विधि का तत्पर है। देखिए, ध्यान रखिएगा कि जो जो उदाहरण हम लोगों ने लिखा है ब्रह्म धार्मिक विश्रब्ध सुनकोद्य, इसमें वाच्य है विधि और व्यंग्य है निषेध। तो हमें निषेध तक पहुँचना है। तो जो अन्वय मात्र की अवस्था है, अर्थात अभिधा और तात्पर्य वृत्ति, यहाँ तक हमें वाच्यार्थ विधि ही प्रतीत होती है। यही कहा इन्होंने कि तत्र द्वितीय कक्षायाम, द्वितीय कक्षा क्या थी? अन्वय की कक्षा। अन्वय की कक्षा अर्थात तात्पर्य शक्ति।
तात्पर्य वृत्ति। तो द्वितीय कक्षायाम भ्रमेति विद्यतिरिक्तम न किंचित प्रतीयते। अर्थात भ्रम, यह जो वाच्य विधि रूपी अर्थ है, इसके अतिरिक्त कोई भी अर्थ प्रतीत नहीं होता। क्यों? अन्वय मात्र से प्रतिपन्नत्वात्, क्योंकि वहाँ पर अन्वय सिद्ध हो रहा है, किसी प्रकार की कोई बाधा उपस्थित नहीं हो रही। यदि बाधा उपस्थित होगी तो हमें लक्षणा माननी पड़ेगी। तो फिर ये कहते हैं कि नहीं, गंगायाम घोष इत्यत्र सिंहो वटुर इत्यत्र च यथान्वय एव बुभूषण प्रतिहन्यते। योग्यता विरहात तथा तव भ्रमण निषेधा सस्वा सिंहेन हतः। तदिदानीं भ्रमण निषेध कारण वैकल्यात् भ्रमणं तव उचितम इत्यन्वयस्य काचित् क्षतिर न भवति। गंगायाम घोष और सिंहो वटु में अन्वय सिद्ध नहीं हो रहा था। गंगायाम घोष में सामीप्य संबंध था और आधार आधेय भाव संबंध, सामीप्य हेतु था और आधार आधेय भाव संबंध था। तो आधार आधेय भाव संबंध यह अन्वय वहाँ पर सिद्ध नहीं हो रहा था। और सिंहोवटु में एक पशु है और एक जो है सो आपका मनुष्य है। तो इनमें भी होना तो चाहता विभूषण अर्थात भवितुमिच्छन होना तो चाहता है वो अन्वय, लेकिन वो नहीं हो रहा है और प्रतिहन्यते अन्वय प्रतिहन्य प्रति प्रति प्रति, प्रतिहत हो जाता है, बाधित हो जाता है। तो ऐसी स्थिति में वहाँ योग्यता नहीं है। योग्यता का वहाँ पर विरह है। तो योग्यता विरहात बुभूषण अन्वय प्रतिहन्यते। तो वहाँ पर हम मान लेते हैं किसको? लक्षणा को मान लेते हैं। लेकिन तथा वैसे ही यहाँ पर यथा तत्र बुभूषन्नपि अन्वय प्रतिहन्यते, तथा अत्र न, वहाँ अन्वय न प्रतिहन्यते। कैसे? तो तव भ्रमण निषेधा सस्वा सिंहेन हत। तुम्हारे भ्रमण में प्रतिबंधक जो श्वा था, जो श्वान था, वह आज सिंह के द्वारा मार दिया गया। तदिदानीम इसलिए तत्मतलब तस्मात् इदानीम भ्रमण निषेध कारण वैकल्यात भ्रमणम। तब उचितम इत्यन्वयस्य न काचित क्षति। यहाँ पर अन्वय की क्षति नहीं हो रही है। तो योग्यता विरहात गंगायाम घोष सिंहो वटु इत्यत्र विभूषन्नपि अन्वयः प्रतिहन्यते। अत्र पुनः योग्यतायाः विरहो नास्ति। यहाँ जितने भी पद हैं, उन सभी पदों में परस्पर अन्वय हो रहा है। अतएव जब वहाँ पर अन्वय की क्षति नहीं रही हो तो वहाँ पर लक्षणा को मानने की आवश्यकता ही नहीं। अतएव मुख्यार्थ बाधा नात्र शंकेति न विपरीत लक्षणाया अवसर। इसीलिए जो आपके अन्विता विधानवादियों ने जो माना था कि मुख्यार्थ बाधा मान लीजिए और विपरीत लक्षणा ले आइए और इस विपरीत लक्षणा से आप भ्रम के स्थान पर माँ भ्रम अर्थ ले लीजिए तो यह वाच्य ही हो जाएगा, यह विधा से ही गम्य हो जाएगा, इसलिए हमें व्यंजना मानने की आवश्यकता नहीं है, ऐसा स्वीकार करना उचित नहीं है। अब इसके बाद आचार्य कहते हैं, देखिए, भवतु वासौ, ठीक है? असौ लक्षणा भवतु, इसको आप लक्षणा मान लीजिए। तथा भी द्वितीय स्थान संक्रांता तावत असौ न भवती। लेकिन जो लक्षणा है, उस लक्षणा को आप द्वितीय कक्षा में नहीं ला सकते। कक्षाओं को ध्यान रखिएगा। प्रथम कक्षा में अभिधा, द्वितीय कक्षा में तात्पर्य वृत्ति, तृतीय कक्षा में लक्षणा और चतुर्थ कक्षा में आपकी व्यंजना। तो यदि आप मान भी लें कि यहाँ पर लक्षणा है, ये जो प्रयोग किया गया तब भ्रमण निषेधा सस्वा सिंहे न तत्तदानीम भ्रमण निषेध कारण वैकल्याद भ्रमणम, तब उचितम इत्यन्वयस्य न काचिच्छति इसमें आप मान लीजिए अन्वय से काचित क्षति न, इसमें इसमें आप क्षति मान लीजिए, ठीक है, और लक्षणा मान लीजिए। लेकिन लक्षणा को जब आप लेंगे तो लक्षणा को आप सीधे अभिधा के बाद नहीं ले सकते। द्वितीय कक्षा में असौ न भवती, ये लक्षणा द्वितीय कक्षा में उपस्थित नहीं होती। द्वितीय स्थान संक्रांता लक्षणा न भवती। तथा ही मुख्यार्थ बाधायाम लक्षणाया प्रक्लिप्ति। आप ही ने माना है कि मुख्यार्थ इत्यादि की बाधा होती है। मुख्यार्थवादी तदयोग आचार्य मम्मट ने स्वीकार किया है। तो मुख्यार्थ की जब बाधा होती है अन्वयानुपत्ति तात्पर्य अनुपत्ति रूप में जब तो हम हमारे लिए लक्षणाया प्रक्लिप्ति ही, लक्षणा का कि हम प्रकल्पना करते हैं, प्रकल्पना करते हैं, उसको लाते हैं, लक्षणा शक्ति को लाते हैं। और बाधा च विरोध प्रतीति रेव। और बाधा होगी कब? जब विरोध की प्रतीति होगी। बाधा का अर्थ क्या है? अर्थाबाधो योग्यता। योग्यता का अर्थ है अर्थस्य अबाध। लेकिन यदि अर्थ का बाध हो जाता है, जैसे उदाहरण बड़ा अच्छा दिया जा, जाता है कि अग्निना सिंचती तो अग्नि में सेचन क्रिया का सामर्थ्य नहीं है तो यहाँ पर बाध हो गया। तो तावत असौ तो विरोध प्रतीतिरेव, जहाँ विरोध होगा वहाँ पर बाधा उत्पन्न होगी। न चात्र पदार्थानाम स्वात्मनि विरोध है, ये जो वाक्य हमने अभी अभी बोला बोला ऊपर, उसमें पदार्थों में परस्पर विरोध नहीं है, आत्मनि विरोध है, परस्पर विरोध उनमें कोई नहीं है। प्रत्येक पदार्थ अपने वाच्यार्थ को स्पष्ट रूप से अभिव्यक्त करता हुआ दिखलाई दे रहा है। परस्परम विरोध इति चेत, यदि उनमें परस्पर एक दूसरे में विरोध है, सोयम तरही अन्वये विरोध।